नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S1coachingcenter में। फ्रेंड्स, तो चलिए आज की वीडियो में हम लोग एक बार फिर से railway ALP एवं Technician का जो प्रैक्टिस सेट हम लोग कर रहे थे science का, आज दूसरा प्रैक्टिस सेट करेंगे, ठीक है। पहला प्रैक्टिस सेट का वीडियो जिसने नहीं देखे वो ऊपर का आई बटन या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के प्रैक्टिस सेट का सबसे पहला। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या कि मैग्नीशियम की परमाणु संख्या 12 होती है एवं इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वो 2 8 2 होता है। तो बोलता है कि इसकी संयोजकता परिकलित करिए, मतलब संयोजकता इसका निकालिए। तो देखिए इसका संयोजकता कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन 3 तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कैसे होता है, तो देखिए मैग्नीशियम की परमाणु संख्या कितना होता है, 12 होता है, तथा उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या था, 2 8 और यहाँ 2 होता है। इसमें 2 संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, परंतु एक अष्टक अवस्था प्राप्त करने के लिए इसे 2 इलेक्ट्रॉन को देने की आवश्यकता होती है, ठीक है। क्योंकि देखिए बाहरी कोश में कितना इलेक्ट्रॉन है, 2 इलेक्ट्रॉन है, तो ये तो देखिए इसको अष्टक पूरा करने करने के लिए इसको 6 चाहिए, तो 6 तो इसको, तो 6 तो इसको कोई देगा नहीं, तो यही क्या करेगा, ये दूसरे को जाकर दूसरे के पास चल जाएगा, ठीक है। यहाँ से ये गेन क्या है, लॉस कर देगा यहाँ से अपना 2 इलेक्ट्रॉन। तो जो यहाँ पे जो बाहरी इलेक्ट्रॉन होता है, जो कितना गेन होता है कितना लॉस होता है, वही उसका संयोजकता यानी कि उसका वैलेंसी दर्शाता है। यानी कि यहाँ पे देखिए अगर मान लेते हैं कि अगर आप 4 से इधर हो, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो आपका जगह जब छोटा होता है ना तो वहाँ पे क्या होता है, वो अपना अष्टक को छोड़ के चल जाता है, ठीक है। तो यानी कि देखिए यहाँ पे कितना 2 था, ये छोड़ के चल जाएगा, तो फाइनली इसका कितना होगा, 2 होगा। इसका वैलेंसी जो होगा कितना होगा, 2 ही होगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो मैग्नीशियम का वैलेंसी होगा, संयोजकता होगा कितना होगा, 2 हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन 3 तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अलग अलग ऊर्जा स्तर के कोश में इलेक्ट्रॉनों को उनकी संभावित ऊर्जा के अनुसार जो है व्यवस्थित किया जाता है। इलेक्ट्रॉन के ऊर्जा स्तर को 1 2 3 4 5 6 इस तरह करके निरूपित किया जाता है, ठीक है। जिसमें से इसको निकालने का एक फार्मूला होता है टू एन स्क्वायर, यहाँ पे एन का मान रखते हैं और ये निकलते चले जाता है, ठीक है। जैसे देखिए सबसे पहला कोश के होता है, उसके बाद एल होता है, उसके बाद एम होता है, उसके बाद एन होता है, उसके बाद ओ होता है, इस तरह के सेल में इसको दर्शाया जाता है। यहाँ पे जान लीजिए कि जो मैग्नीशियम है ना वो समूह 2 के तत्व है, ग्रुप 2 के तत्व है और ये एस ब्लॉक से संबंधित तत्व है। उसके यहाँ से जान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया था, जे जे थॉम्सन ने किया था, जे जे थॉम्सन ने किया था। कब, अठारह सौ संतानवे ईस्वी में किया था। उसके देखिए प्रोटॉन की खोज किसने किया था, तो गोल्डस्टीन ने किया था, प्रोटॉन का खोज गोल्डस्टीन ने। और न्यूट्रॉन का खोज किसने किया था, जेम्स चैडविक ने, कब, 1932 ईस्वी में। तो इतना कुछ आपको यहाँ से याद रखना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या क्या कि 18 वोल्ट की बैटरी पर कार्य करने वाला एक प्रकाश बल्ब 3 एम्पियर की धारा लेता है, तो बल्ब का प्रतिरोध निकालना है। देखिए प्रतिरोध यानी कि फार्मूला होता है V बराबर क्या होता है, आई इंटू are होता है, ठीक है। यहाँ पे प्रतिरोध यानी कि आर का मान फाइंड करना है, तो यहाँ पे क्या करिए, इस आई को यहाँ से भगा दीजिए, तो यहाँ पे क्या होगा, V बट यहाँ पे आई हो जाएगा, यहाँ पे क्या ये आर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए V का वैल्यू दिया था, कितना दिया था, ये 18 दिया था, और यहाँ पे आई का वैल्यू कितना दिया था, 3 दिया था। ये कटेगा तो कितनी बार में कटेगा, 6 बार में, यानी कि यहाँ पे आर का वैल्यू कितना हो गया, आर का वैल्यू आपका 6 हो गया। अरे 6 क्या होगा, 6 आपका ओम हो गया। तो कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन 1 में, ऑप्शन 1 तब राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन देखिए क्या क्या कि पादपों में प्रजनन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। तो देखिए पहला कथन यहाँ पे क्या कि अलैंगिक प्रजनन में पादप जनक के समान बीज उत्पन्न करते हैं, ठीक है। और दूसरा कथन में क्या है कि लैंगिक प्रजनन में जनक तथा संतति की अनुवांशिक संरचना समान होती है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके यहाँ पे इसको चुनना है सही और गलत, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो है ना ए होगा ना बी होगा, मतलब यहाँ पे जो कथन ना ए होगा ना कथन बी इसका सही होगा, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन चार तब राइट आंसर हो जाएगा। ऐसा क्यों? तो देखिए यहाँ पे पहला कथन में क्या बोला गया, में क्या बोला था कि अलैंगिक प्रजनन में पादप जनक के समान बीज उत्पन्न होता है, ये गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। देखिए पादप में प्रजनन ये कैसे होता है, तो जनक से नए जीवों के उत्पादन को प्रजनन के रूप में जाना जाता है। और पादपों में प्रजनन के अलग अलग तरीके हैं, जैसे कि अलैंगिक प्रजनन होता है, लैंगिक प्रजनन होता है, ये सब होता है। जिसमें से देखिए अलैंगिक प्रजनन क्या होता है, तो अलैंगिक प्रजनन जो होता है ना उसमें नए पादप बीजों के उत्पादन के बिना भी प्राप्त किया जा सकता है, ये हो सकता है। लेकिन यहाँ पे बोला कि ऐसा नहीं होता, तो यहाँ पे ये, ये गलत हो जाएगा। बाकी देखिए नए पादप जनक पादप की सटीक प्रतियां होती है क्योंकि वे समान जनक से उत्पन्न हो सकता है। इसमें नर तथा मादा युग्मों का संलयन नहीं होता है पादप में, ठीक है। उसके बाद जान लीजिए कि इसका परिणाम जो है संतति में होता है, जो अनुवांशिक रूप से अपने जनक के समान इसमें होते हैं, जैसे कि मुकुलन हो गया, विखंडन हो गया, कायिक प्रवर्धन हो गया, ये सब इसमें आएगा। उसके बाद देखिए अल, दूसरे देखिए लैंगिक प्रजनन। देखिए लैंगिक प्रजनन करने के लिए यहाँ पे क्या होता है, किसी भी दो चीज़ों का यहाँ पे आवश्यकता होता है। लैंगिक प्रजनन करने के लिए दो जनक के अनुवांशिक पदार्थ की आवश्यकता होती है, नर तथा मादा जनक, ठीक है, जिन्हें युग्मज के रूप में जाना जाता है। जनक पादपों में उपस्थित होता है। उसके बाद जान लीजिए कि नर तथा मादा युग्मकों, देखिए नर तथा मादा युग्मकों को अनुवांशिक पदार्थ की संलयन को क्या कहा जाता है, निषेचन कहा जाता है, फर्टिलाइजेशन कहलाता है। उसके बाद देखिए बीज लैंगिक प्रजनन का परिणाम होता है। उसके बाद यहाँ से जान लीजिए कि देखिए पराग, परागण क्या होता है, तो वह प्रक्रिया होता है जिसके द्वारा पुष्पी पादप जो होता है वो लैंगिक प्रजनन करते हैं परागण मेथड के थ्रू, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे ऑप्शन तब क्या हो, चार तब राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या क्या कि निम्न कथनों में से कौन सा सही है, ठीक है। देखिए पहला क्या कि पादप सूर्य के प्रकाश एवं कार्बोहाइड्रेट के रूप में संग्रहित भोजन में परिवर्तित करते हैं। और दूसरा में क्या कि पादपों में पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल, क्लोरोफिल होता है। और तीसरा क्या है कि पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं होता है। तो यहाँ पे बोला था कौन सही है, तो देखिए पादप कोशिका कोशिका भित्ति नहीं होता, ये तो गलत हो जाएगा, इसमें तो होता है। पादपों में पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल होता है, ये तो सही है, इसमें होता ही होता है। अब पहला कथन में क्या बोला था कि पादप सूर्य के प्रकाश में कार्बोहाइड्रेट के रूप में ऊर्जा संग्रहित भोजन के रूप में करते हैं, ये सही हो जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे एक ऑप्शन का एक, यानी कि यहाँ पे कथन एक और कथन यहाँ पे दो का सही हो जाएगा। तो कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन दो में, ऑप्शन दो तब राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए प्रकाश संश्लेषण, पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है, पिगमेंट होता है, जिसे क्लोरोफिल कहा जाता है, ठीक है। और यह पत्तियों को सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को पकड़ने में मदद करता है। और इससे क्या होता है, देखिए इस ऊर्जा का जो उपयोग है वो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से भोजन को संश्लेषित यानी कि तैयार करने के लिए करा जाता है। चूंकि भोजन जो है वो संश्लेषण सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, इसीलिए इसे प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है यहाँ पे।
फिर यहाँ से जान लीजिए कि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड होता है, उसके बाद पानी जो मिल के देखिए यहाँ पे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है सी ओ टू होता है, वो पानी यानी कि एच टू ओ के साथ मिलने के बाद क्या बना लेता है, वो बना लेता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन यहाँ पे बन जाता है मिलने के बाद। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या क्या कि उस समूह की पहचान करिए जिसमें पादपों की शारीरिक संरचना स्पष्ट नहीं होती है। इन पादपों को सामान्यतः शैवाल कहा जाता है और ये पादप मुख्य रूप से जलीय होते हैं। तो देखिए कौन सा हो जाएगा, देखिए यहाँ पे थैलोफाइटा हो जाएगा, ठीक है, कौन सा थैलोफाइटा, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन तीन तक राइट आंसर हो जाएगा। देखिए थैलोफाइटा क्या, तो देखिए थैलोफाइटा जो है स्थिर जीवों का एक पॉलीफाइलेटिक वर्ग है जो साझा लक्षणों के आधार पर एक साथ रखे जाते हैं, लेकिन उनका कोई समान पूर्वज नहीं होता है इसमें, ठीक है। उसके बाद जान लीजिए कि उन्हें प्लांटी जगत का सदस्य माना जाता है थैलोफाइटा को। उसके देखिए इसमें कौन कौन सा आएगा, जैसे देखिए लाइकेन हो गया, उसके बाद शैवाल हो गया, कवक हो गया, बैक्टीरिया हो गया, कीचड़ के और ब्रायोफाइट्स इसमें शामिल होते हैं। फिर जान लीजिए कि ये पर देखिए प्राकृतिक रूप से स्वपोषी होते हैं, देखिए थैलोफाइटा, और इस समूह के अधिकांश सदस्य जो अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। चलिए यहाँ पे कुछ एंजियोस्पर्म के बारे में जान लेते हैं। देखिए एंजियोस्पर्म तना, जड़ और पत्तियां संवहनी पौधों को एंजियोस्पर्म के रूप में जाना जाता है। एक फूल में एंजियोस्पर्म के बीज भी होते हैं इसमें। उसके देखिए टेरिडोफाइटा, इसमें क्या होता है तो टेरिडोफाइटा संवहनी पौधे होते हैं जिनमें पत्तियां, जड़ें और कभी-कभी वास्तविक तने भी शामिल होते हैं। जैसे फर्न हो गया, उसके बाद हॉर्स टेल हो गया, ये सब मॉस हो गया, ये सब इसमें टेरिडोफाइटा का उदाहरण है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छः देखिए क्या है कि हाइड्रोजन आवर्त सारणी के किन दो समूह के गुण से मेल खाता है। तो बताना है कि हाइड्रोजन आवर्त सारणी के किन दो सतहों से मेल खाता है। तो किन दो सतहों से मेल खाएगा, देखिए यहाँ पे समूह एक और समूह सत्रह से, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन तीन तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में हाइड्रोजन की स्थिति के संबंध में एक विसंगति होता है, क्योंकि इसे पहले समूह एक या फिर समूह सत्रह में रखा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्षार धातुओं के समूह एक में रखे जाने के लिए हाइड्रोजन हेलोजन के साथ जोड़ लेता है। उसके बाद यहाँ से जान लीजिए कि देखिए समूह सत्रह के तत्वों को हेलोजन तत्व कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जान लीजिए हाइड्रोजन आवर्त सारणी का सबसे पहला तत्व होता है, ये तो जानते होंगे। उसके परमाणु संख्या कितना होता है हाइड्रोजन का, एक होता है। इसकी संरचना में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है। उसके बाद जान लीजिए कि हाइड्रोजन की स्थिति उसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर आधारित होता है। समूह एक और समूह सत्रह के तत्वों से समानता के समूह एक और समूह सत्रह के तत्वों के समानता के कारण इसकी स्थिति वैज्ञानिकों के लिए हमेशा भ्रमित करने वाली होती है। हाइड्रोजन आवर्त सारणी का सबसे पहला तत्व होता है। हाइड्रोजन जो है वो कई मायने में हेलोजन के समान होता है, इसीलिए इसे जो है समूह एक और समूह सत्रह के से मेल खाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या क्या कि निम्न में से किस प्रकार के रासायनिक अभिक्रियाएं चूना पत्थर यानी कि लाइम स्टोन से बुझा चूना तैयार करने के लिए की जानी चाहिए। तो किसमें क्या जाना चाहिए, देखिए अपघटन और संयोजन, अपघटन और संयोजन, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन दो तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अपघटन अभिक्रिया क्या होता है, जब कोई भी उत्पाद देने के लिए जब एकल अभिक्रिया जो होता है वो क्या होता है आपस में टूट जाता है, तो वो क्या होता है वो अपघटन हो जाता है, डिकम्पोजिट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए गर्म करने पर कैल्शियम कार्बोनेट का कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटन अलग अलग उद्योगों में उपयोग की जाने वाली एक महत्वपूर्ण अपघटन अभिक्रिया होता है। जैसे कि देख लीजिए यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट, तो क्या हो जाएगा, देखिए कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ए सी ओ थ्री, चूना पत्थर इसको बोलते हैं। तो ये टूटने के बाद क्या बनता है, टूटने के बाद बनता है कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि सी ए ओ बनता है, और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे बाहर होता है, ठीक है। तो ये होता है। उसके देखिए संयोजन अभिक्रिया क्या होता है, तो यह एक ऐसी अभिक्रिया होता है जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारकों से एक ही उत्पाद बनता है, मिल करके बनता है। जैसे यहाँ से उदाहरण देखिए, जैसे यहाँ पे सी ए ओ हो गया, उसके यहाँ पे देखिए एच टू ओ हो गया, यानी कि कैल्शियम क्या कि कैल्शियम ऑक्साइड जब देखिए जब कैल्शियम ऑक्साइड जब जल के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या बनेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि सी ए होल ओ एच यहाँ पे क्या ये टू बनेगा, और यहाँ पे क्या होगा, ये हीट का क्या होगा, हीट यहाँ पे छूटेगा यहाँ से, ठीक है, हीट निकलेगा यहाँ से, ऊर्जा निकलेगा। तो इस तरह से उदाहरण आप देख सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि यदि एक स्थान पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण नौ दशमलव आठ मीटर पर सेकंड स्क्वायर है तो चालीस के जी द्रव्यमान वाले एक वस्तु का भार कितना होगा। तो यानी कि यहाँ पे देखिए जो भार होता है ना, जो भार का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए भार को एफ से भी डिनोट करा जाता है, ठीक है, एफ से, यानी कि भार का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए यहाँ पे एम गुना क्या होता है, जी होता है, जहाँ पे एम क्या होता है, मास होता है, जी क्या होता है उसका ग्रेविटी यानी कि त्वरण होता है, ठीक है। तो यानी कि देखिए गुरुत्वाकर्षण का त्वरण होता है, यानी कि देखिए यहाँ पे मास कितना था, पे चालीस था, इसको गुना कर दीजिए किसमें, नौ दशमलव आठ से, जब ये दशमलव हटेगा तो नीचे दस बन जाएगा, ये दस यहाँ पे जीरो जीरो कट जाएगा। देखिए अंठानवे गुना चार करिएगा तो कितना होगा, तीन सौ बिरानवे हो जाएगा। अरे तीन सौ बिरानवे क्या होगा, न्यूटन होगा, क्योंकि भार का इसी मात्रा न्यूटन होता है, यानी कि यहाँ ऑप्शन दो तब राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, देखिए यहाँ पे क्या है कि स्तंभ कॉलम का मिलान करना है इसमें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, विद्युत धारा, तो विद्युत धारा का मात्रा क्या होगा, ए एम्पियर हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे विभवांतर, तो विभवांतर का मात्रा क्या होगा, देखिए विभवांतर का मात्रा वोल्ट होगा, ठीक है, क्या वोल्ट होगा, यानी कि देखिए ए का डी और बी का सी, तो देखिए ए का डी बी का सी कहाँ पर है, ए का डी, तो ए का डी दो का सी, यहाँ पे दो का सी, ए का डी दो का सी कहाँ पर, देखिए आपका ऑप्शन तीन, ऑप्शन तीन तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो विद्युत धारा होता है उसका मात्रा क्या होता है, एम्पियर होता है, इसको आई से डिनोट करते हैं। उसके बाद विभवांतर का मात्रा क्या वोल्ट होता है, इसे भी से डिनोट करा जाता है। वो धारिता का मतलब क्या होता है, धारिता का मतलब होता है, धारिता का मतलब फेराडे होता है, और इसे एफ से डिनोट करा जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है प्रेरकत्व, तो प्रेरकत्व का मतलब क्या होता है, हेनरी, ठीक है, क्या होता है हेनरी, तो ये हो गया। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, क्या है कि निम्न में से कौन सा शुष्क लिटमस पेपर के रंग को परिवर्तित नहीं करता है। तो बताना है कि इनमें से कौन शुष्क लिटमस पेपर के रंग को परिवर्तित नहीं करता है। तो कौन नहीं करता है, देखिए शुष्क एच सी एल गैस, शुष्क एच सी एल गैस, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन तीन तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए शुष्क एच सी एल गैस जो है वो शुष्क लिटमस पेपर का रंग नहीं बदलता है, क्यों, क्योंकि इसमें कोई भी H three O plus ion उपस्थित नहीं होता है इसमें, ठीक है। उसके जान लीजिए कि लिटमस पेपर जो है वो एच थ्री ओ प्लस आयनों की उपस्थिति में रंग बदल लेता है। उसके यहाँ से जान लीजिए कि एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हाइड्रोजन आयन देने के लिए वियोजित नहीं होता है इसमें। फिर यहाँ से जान लीजिए देखिए एच सी एल जो होता है जैसे अम्ल केवल जलीय माध्यम में ही अलग हो सकता है। देखिए एच सी एल जो है वो ना ही जलीय होता है और ना ही लिटमस पेपर गीला होता है इसमें, अतः हम कह सकते हैं कि जो लिटमस पेपर के रंग में कोई परिवर्तन नहीं आएगा इसमें, ठीक है। अब देखिए एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या फिर हाइड्रोजन क्लोराइड गैस का रासायनिक सूत्र होता है। देखिए यहाँ से जान लीजिए कि एच सी एल को क्या बोलते हैं, म्यूरेटिक एसिड भी बोलते हैं, म्यूरेटिक एसिड। और यह कमरे के तापमान पर एक रंगहीन गैस होता है और इसमें तीखी गंध होता है, ठीक है। और यह प्रकृति में क्या होता है, प्रकृति में प्रबल अम्ल होता है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए क्या है, क्या कि किसी वस्तु को पृथ्वी के केंद्र में ले जाया जाए तो केंद्र पर उस वस्तु का भार डैश होगा, तो क्या होगा? तो देखिए केंद्र पर उस वस्तु का भार क्या होगा, शून्य हो जाएगा, यानी कि आप ऑप्शन चार तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए क्या होता है कि पृथ्वी की सतह पर किसी पिंड का जो भार है ना वो ध्रुव पर अधिकतम तथा भूमध्य रेखा पर क्या होता है, न्यूनतम होता है। ये जब इसे पृथ्वी के केंद्र पर, जब पृथ्वी के केंद्र पर रखा जाता है तब किसी वस्तु का भार शून्य हो जाता है, क्योंकि जब कोई वस्तु केंद्र में होता है तो सभी दिशाओं से गुरुत्वाकर्षण खिंचाव का अनुभव होने लगता है इस पर, और पृथ्वी पर किसी वस्तु का भार अधिकतम ध्रुव पर ही होता है यहाँ से, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह देखिए क्या क्या है कि यहाँ पे विचार करना, ठीक है। देखिए ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कार्बनिक पदार्थों के विखंडन में उत्पन्न, यहाँ पे उत्पन्न उत्पन्न में होने वाले गैसों के मिश्रण की बायोगैस कहा जाता है, ठीक है। दूसरा कथन में क्या कि बायोगैस का प्रमुख घटक जो है मीथेन होता है, उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे देखिए दोनों सही है, यहाँ पे कथन एक और कथन दो दोनों सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कार्बनिक पदार्थों के विखंडन में क्या होता है, विखंडन से उत्पन्न होने वाली गैसों के मिश्रण को बायोगैस कहा जाता है, ये तो सही है। उसी प्रकार देखिए बायोगैस के प्रमुख घटक मीथेन होता है, मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए मीथेन गैस का फॉर्मूला सी एच फोर होता है, ये तो होता ही होता है। तो यानी कि यहाँ पे देखिए कह सकते हैं कि जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कार्बनिक पदार्थों के अपघटन से उत्पन्न होने वाली जो गैसों का मिश्रण को बायोगैस कहा जाता है, इसका तो डेफिनेशन यही है। उसे देखिए बायोगैस में मुख्य रूप से मीथेन शामिल होता है जो लगभग पचहत्तर प्रतिशत और कार्बन डाइऑक्साइड होता है इसमें। फिर जान लीजिए कि यह तब निकलता है जब गाय, भैंस और सुअर की खाद को अवायवीय रूप से संसाधित किया जाता है, यानी ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में काम होता है। फिर जान लीजिए कि बायोगैस का उपयोग जो कहाँ कहाँ होता है, बायोगैस का उपयोग देखिए आपका स्पेस हीटिंग हो गया, बिजली उत्पादन हो गया, खाना पकाने के लिए ईंधन हो गया, ये सब में करा जाता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या क्या कि एल्युमिनियम का उपयोग खाना पकाने पे खाना पकाने खाना पकाने के बर्तन बनाने के लिए किया जाता है। एल्युमिनियम के एल्युमिनियम के निम्न गुणसूत्रों में से कौन सा कथन इसका उत्तरदायी होगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे देखिए अच्छी तापीय चालकता, ये अच्छी तापीय चालकता ये हो जाएगा, या फिर दूसरा में क्या कि अच्छी विद्युत चालकता, या फिर तीसरा में क्या होगा तन्यता होगा, या चौथा में क्या उच्च गलनांक होगा। तो देखिए यहाँ पे जो है ना आपका ये एक, यानी कि देखिए अच्छी तापीय चालकता ये तो होता है एल्युमिनियम में। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या होता है उच्च गलनांक ये भी होता है, यानी कि एक और चार इसका सही हो जाएगा। तो कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन एक में, ऑप्शन एक तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए एल्युमिनियम जो है धातुओं में अच्छी तापीय चालकता और एक उच्च गलनांक होता है, और खाना पकाने के बर्तन बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली मिश्र धातुओं या फिर धातुओं में उच्च प्रतिरोध और ऊष्मा का सुचालक होना चाहिए इसमें, ठीक है। फिर जान लीजिए कि एल्युमिनियम धातु का उपयोग खाना पकाने के बर्तनों के लिए करा जाता है क्योंकि इसमें उच्च गलनांक होता है और उच्च तापीय चालकता भी होता है इसमें, ठीक है। तो यहाँ से कुछ और जान लीजिए, जैसे देखिए विद्युत का सुचालक क्या होता है, तो जिन धातुओं में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं उसे विद्युत का सुचालक कहा जाता है। और बाह्य ऊर्जा के उपयोग पर मुक्त इलेक्ट्रॉन गति करते गति करने लगते हैं और विद्युत उत्पन्न करने लगते हैं। देखिए तांबा, तांबा हो गया, सोना हो गया, चांदी हो गया, ये सब आपका धातुएं विद्युत के सुचालक होते हैं। और देखिए ग्रेफाइट जैसी अधातुएं विद्युत के सुचालक के उदाहरण होते हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर देखिए तन्यता क्या होता है, देखिए तन्यता जो है ना धात्विक गुणधर्मों का एक गुण होता है जिसमें हथौड़े से पीटने के बाद इसे तार के रूप में बनाया जा सकता है, जैसे तांबा, चांदी, एल्युमिनियम, प्लेटिनम, मैग्नीशियम, सोना, ये सब आपका तन्यता में आएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या क्या कि निम्न में से किसमें क्या कि निम्न से किसने न्यूट्रॉन की खोज की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक ने, ठीक है। यानी कि यहाँ पर ऑप्शन एक तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जेम्स चैडविक ने एक परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन की उपस्थिति की खोज की थी। परमाणु किसी भी रासायनिक तत्व की सबसे छोटी इकाई होता है। उसके बाद जान लीजिए कि परमाणु इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से बना होता है। फिर यहाँ से याद रखिएगा कि इलेक्ट्रॉन एक ऋणावेशित वहन करता है, प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है लेकिन एक धनावेशित होता है यह, ठीक है, तथा न्यूट्रॉन उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में रहते हैं जबकि इलेक्ट्रॉन नाभिक के बाहर में क्या करते हैं, वो चक्कर लगाते हैं। देखिए यहाँ पे जान लीजिए कि जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का खोज किया था, उसके बाद अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने प्रोटॉन का खोज किया था और जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन का खोज किया था और याद रखिएगा गोल्डस्टीन ने नाभिक में धनावेशित कण का खोज किया था, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या है, क्या कि निम्न में से वायु के गर्म होने के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पहला क्या है कि इसमें विस्तार होता है और यह अधिक स्थान घेरता है, और दूसरा क्या है, गर्म किए जाने पर यह भारी हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे जो है दोनों हो जाएगा, यहाँ पे कथन एक और कथन दो दोनों सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए इसमें विस्तार होता है और यह अधिक स्थान घेरता है, ये तो सही हो जाएगा। दूसरा में क्या कि गर्म किए जाने पर यह भारी होता है, ये भी सही हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर दोनों कथन सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या है कि निम्न में से कौन सा कथन मिश्रण के संबंध में सही नहीं है? तो कौन सही नहीं है, तो कौन सही नहीं है? देखिए कोलाइड विषमांगी मिश्रण होते हैं जिनमें कणों का आकार बड़ा होता है, यानी कि यही सही नहीं है, ठीक है। बाकी देखिए विलयन के प्रमुख घटक को विलय कहा जाता है, ये तो सही है। विलयन के गौण घटक को विलय कहा जाता है, ये भी सही है। एक विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का एक समांगी मिश्रण होता है, ये भी सही है, यानी कि यहाँ पे ये सही नहीं है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर क्या ऑप्शन एक तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए एक मिश्रण दो या दो से अधिक पदार्थों का एक संयोजन होता है जो रासायनिक रूप से एक दूसरे से संयोजित नहीं होते हैं। फिर जान लीजिए कि मिश्रण के दो प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है, एक समांगी मिश्रण और दूसरा असमांगी मिश्रण। फिर यहाँ से जान लीजिए कि सजातीय मिश्रणों में एक समान संरचना होता है जबकि विजातीय मिश्रणों में एक समान संरचना नहीं होता है, ठीक है, ये होता है। यहाँ से जान लीजिए कि विलयन क्या होता है। देखिए विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का एक समांगी मिश्रण होता है जिसमें एक पदार्थ को विलेय तथा दूसरे पदार्थ को विलायक कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए क्या है कि निम्न में से किसका उपयोग खाद्य परिरक्षक के लिए करा जाता है? तो किसका उपयोग करा जाता है? देखिए यहाँ पे शर्करा का भी करा जाता है, सिरका का भी करा जाता है और नमक का भी करा जाता है, देखिए तीनों हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन चार तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए खाद्य संरक्षण फलों और सब्जियों जैसे खाद्य पदार्थों को नष्ट होने से बचाने की एक विधि है, एक मेथड है। भोजन का नष्ट होना सूक्ष्म जैविक विकास के कारण होता है। फिर यहाँ से जान लीजिए कि खाद्य संरक्षण व्यक्ति को भोजन के जीवन का विस्तार करने और उसे लंबे समय तक संग्रहित करने की अनुमति देता है। जिसमें से देखिए जो सबसे देखिए खाद्य संरक्षण व्यवसायों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और यहाँ से जान लीजिए कि सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाने वाला परिरक्षक सामान्य नमक, चीनी, सिरका, वनस्पति तेल ये सब होता है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए क्या है कि ऊष्मा गतिकी के नियम के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। पहला कथन क्या है कि यह ऊर्जा के एक स्थान से दूसरे स्थान पर और एक रूप से दूसरे रूप में हस्तांतरण से संबंधित होता है। दूसरा क्या हो जाएगा कि यह स्थल निकाय से संबंधित है और पदार्थ के आणविक गठन से संबंधित नहीं है, तो कौन सा सही नहीं होगा? तो देखिए यहाँ पे दोनों सही है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे कथन एक और कथन तीन दोनों सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए यह ऊर्जा या एक रूप से दूसरे रूप में हस्तांतरण से संबंधित तो होता है, ये तो सही हो जाएगा। क्या क्या स्थूल निकाय से संबंधित है और पदार्थ के आणविक गठन से संबंधित नहीं है, तो ये इसका यहाँ पे ये भी सही हो जाएगा। यानी कि देखिए, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन दो तब राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या कि रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए परमाणु के आकार की तुलना में नाभिक का आकार बड़ा होता है, ये सही नहीं है। बाकी देखिए इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार पथ पर घूमते हैं, ये तो सही है। परमाणु में एक धनावेशित केंद्र होता है जिसे नाभिक कहा जाता है, ये भी सही है। परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान नाभिक में रहता है, ये भी सही है। तो यानी कि यहाँ पे ऑप्शन क्या है, एक यहाँ पे गलत हो जाएगा। उसके बाद इस शिफ्ट का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस देखिए क्या है, क्या कि ध्वनि तरंग अनुप्रयोग के संदर्भ में निम्न कथन पर विचार करना है। तो देखिए पहला कथन यहाँ पे क्या कि सोनार तकनीक मछली का पता लगाने और गहराई मापने के लिए अक्सर नाव का उपयोग की जाने वाली तकनीक होता है। और दूसरा यहाँ पे देखिए क्या है कि पराध्वनिक यानी कि अल्ट्रासाउंड को क्लीनर के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता है। और तीसरा में क्या है कि ध्वनि रसायन यानी कि सोनोकेमिस्ट्री रासायनिक अभिक्रियाओं को करने के लिए अल्ट्रासाउंड के उपयोग के संबंध में एक शोध क्षेत्र है। तो यानी कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है ना आपका कथन एक और कथन तीन ये सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी देखिए जो दो में बोला गया है कि पराध्वनि यानी कि अल्ट्रासाउंड को क्लीनर के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता, ये गलत है, करा जाता है वहाँ पे, ठीक है। यानी कि क्या होगा यहाँ पे ऑप्शन एक और तीन कहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन दो में, ऑप्शन दो तब राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सोनार या मछली का पता लगाने और गहराई मापने के लिए अक्सर नावों का उपयोग की जाने वाली तकनीकी होता है। इसका उपयोग जो डॉल्फिन, चमगादड़, व्हेल जैसे जंतुओं का, जंतुओं के द्वारा भी किया जाता है, ये तो सही हो जाएगा। फिर दूसरा देखिए सोनार दो प्रकार का होता है, एक निष्क्रिय, ठीक है, और एक सक्रिय। तो निष्क्रिय तब होता है जब आप, जब आप देखिए निष्क्रिय कब होता है, जब आप जानकारी प्राप्त करने के लिए ध्वनियों को सुनते हैं, और सक्रिय तब होता है जब आप ध्वनि उत्पन्न करते हैं जिससे वस्तुओं के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए उनसे प्रतिध्वनि उत्पन्न हो सके, ठीक है। तो बस इतना ही था फ्रेंड्स, कैसे लगा ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक अगले प्रैक्टिस सेट को लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।